तो आपको कभी डॉक्टरों के पास जाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना आपको कभी डाई लगाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही आपको कभी मेहंदी लगाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही मार्केट में मिलने वाले केमिकल के प्रोडक्टों को लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। फिर भी आपके बाल naturally तरीके से जड़ों से काले होंगे, जड़ों से मजबूत होंगे, बालों की ग्रोथ जो है वो पहले से पाँच गुना तक बढ़ेगी। बस आप प्याजों को एक कढ़ाई में डाल के इस तरीके से कूट के उसमें सरसों का तेल ऐड कर लीजिए और इसको अच्छे से आप उबाल लीजिए, यानी फ्राई कर लीजिए। आगे की जानकारी मैं आपको दूं उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप हमारे ये वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं ताकि आगे आने वाली वीडियो में मैं आपको thanks कर सकूं। हमारी पिछली वीडियो का thanks जाता है राकेश जी को गुड़गांव से, रेखा जी को गुड़गांव से, अजय जी को उत्तराखंड से और निर्मला जी को उड़ीसा से। आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने इसके अंदर लहसुन की कुछ कलियां भी डाल दी है और लहसुन की कलियों को भी सरसों के तेल में जो है हमें कुछ इसी तरीके से फ्राई कर लेना होगा लगभग तीन से चार मिनट तक। जैसे ही आपको हो जाए तीन से चार मिनट, घर के किचन में रखी हुई इन चीज़ों का आपको और इस्तेमाल करना है। वो चीज़ें कौन-कौन सी है, चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी की सारी चीज़ें बता देता हूँ। कलौंजी हमें इसके अंदर ऐड करनी है और इसको भी हमें इसी तरीके से तेल में फ्राई करना है। एक ऐसी home remedy, एक ऐसा देसी रामबाण उपाय जो आज से पहले आपने कभी भी ट्राई नहीं किया होगा। अगर इस चीज़ को आप ट्राई करेंगे तो आपके बाल naturally तरीके से जड़ों से काले तो होंगे ही होंगे, साथ में आपके जो बाल हैं वो झड़ना भी रुक जाएंगे। मैं खुद इस चीज़ का इस्तेमाल करता हूं दोस्तों, अगर आपको अच्छी लगे ये चीज़ तो आप इस चीज़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। उसके बाद हमने इसके अंदर एक चम्मच मेथी दाना का भी इसके अंदर इस्तेमाल किया है। ये सारी की सारी चीज़ें आप गूगल पे जाके भी चेक कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे इन सभी के जो रिजल्ट हैं वो आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये सारी की सारी चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होती है। इन सभी चीज़ों के मैं आपको फ़ायदे बताते बताते थक जाऊंगा, लेकिन इसके फ़ायदे ख़त्म नहीं होने वाले हैं। इसके अंदर आपको दस से पंद्रह या पंद्रह से बीस के लौंग के आसपास इसके अंदर लौंग ऐड कर देने होंगे। लौंगों को भी आपको इसी तेल के अंदर फ्राई कर लेना होगा लगभग दो मिनट तक। दो मिनट हो जाए उसके बाद हमें इसके अंदर कुछ और चीज़ें ऐड करनी होगी। इनके अंदर का जो गैप है दोस्तों वो मैं आपको साथ के साथ बता रहा हूँ, उस गैप का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद साबुत जो आंवला होता है उसको भी हमें इसके अंदर ऐड करना है और आंवला ऐड करने के बाद हमें इसको कुछ इसी तरीके से तेल में फ्राई भी करना होगा। इसी साथ आप देख सकते हैं हमने आंवला इसके अंदर ऐड कर दिया है। लगभग हमने सात से दस के आसपास आंवला का इसके अंदर इस्तेमाल किया है और एक मिनट तक इन आंवला को जो है वो इसी तरीके से आपको तेल में फ्राई करना है। टाइमिंग की दोस्तों आप ज़रूर ध्यान रखें, गैस की फ्लेम जो है वो लो मीडियम फ्लेम पे आपको रखनी है। और उसके बाद कड़ी पत्ता यानी मीठे नीम की जो पत्तियाँ होती है, हरी पत्तियाँ, उनका आपको इसके अंदर इस्तेमाल करना है। लगभग दोस्तों दो टहनी के आसपास हमने जो ये पत्तियाँ हैं वो ली है और ये सारी की सारी पत्तियाँ हमने इसके अंदर ऐड कर दी है।
अब इन पत्तियों को आपको तीन से चार मिनट तक कुछ इसी तरीके से अच्छे से तेल में फ्राई करना है ताकि इन पत्तियों का जो रस है वो सारा का सारा निकल जाए और इस तेल के अंदर आ जाए। इन तेल में अच्छे से इन पत्तियों को फ्राई होने के बाद हम इसके अंदर नीम की भी पत्तियां ऐड करेंगे। अब नीम का दोस्तों आपने देखा होगा shampoo लाते हैं, आप तेल लाते हैं और उस तेल का इस्तेमाल करते हैं। वहीं जब भी आप पार्लर जाते हैं, सैलून जाते हैं तो इन्हीं सभी चीज़ों का उस चीज़ में इस्तेमाल होता है जिसके आप बहुत ही ज़्यादा महंगे दामों में ट्रीटमेंट करवाते हैं अपने बालों का, उन पार्लर और सैलून वाले को दे के आते हैं। लेकिन इस चीज़ से आप अपने बालों की समस्या को जो है वो जड़ से ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि इस चीज़ का मैंने खुद इस्तेमाल किया है और मुझे दो दिन में ही बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिले हैं। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर नीम की भी पत्तियां हमने ऐड कर दी है और नीम की पत्तियों को भी हमें पाँच से छः मिनट तक कंटिन्यू इसी तरीके से लो मीडियम फ्लेम पे तेल में फ्राई करना होगा। आप देख सकते हैं टोटल हमने इसके अंदर जितनी भी चीज़ें डाली हैं इन सभी चीज़ों का जो टाइमिंग रहेगी दोस्तों पंद्रह से बीस मिनट के आसपास रहेगी और पंद्रह से बीस मिनट जैसे ही हो जाए आपको गैस की फ्लेम को बंद कर देना होगा। और तेल आप देख सकते हैं तेल का जो कलर है वो सारा का सारा चेंज हो चुका है। अब हमें क्या करना होगा, गैस की फ्लेम को जो है वो बंद कर देना होगा। पत्तियों का जो रस है वो सारा का सारा इसके अंदर आ चुका है। अब इसे ठंडा करने के बाद एक छन्नी की मदद से अलग कटोरी में जो है इसको हम छान लेंगे और नहाने से हमें लगभग इसे चार से पाँच घंटे पहले लगा के हल्के हल्के हाथों से मालिश करनी है और पाँच से छः घंटे तक अपने बालों पे लगे रहने देना है। रिजल्ट बहुत ही अच्छे और बेहतरीन देखने को मिलेंगे। मैं खुद इस चीज़ का इस्तेमाल करता हूँ, अगर आप चाहें तो इस चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट करें। दुनिया के कौन से कोने से आप हमारी ये वीडियो देखते हैं ये भी हमें ज़रूर बताएं ताकि आगे आने वाली वीडियो में मैं आपको thanks कर सकूँ। अब मैं चलता हूँ दोस्तों, मुझे दीजिए अलविदा। आप अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखिएगा। जाने से पहले आप हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल को जरूर फॉलो सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ढेर सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचती रहे। Thank you.